नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ JAISWAL SIR सभी प्यारे मित्रों का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों अवर फैमिली में शिक्षकों के परिवार पे jaiswal coaching center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। आइए दोस्तों maths के number system में प्रैक्टिस सेट नंबर सेवन की बात करेंगे। अभी तक दोस्तों हम आपको पता है साठ क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं number system में, वो भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। और आज के दस दोस्तों ऐसे प्रश्न हैं जो अभी तक आपके यानी कि दो हज़ार ग्यारह से लेके दो हज़ार बीस तक जितने भी टीटी एग्जाम हैं प्राइमरी लेवल में पूछे गए प्रश्नों का कलेक्शन है। दोस्तों हम बात कर रहे हैं number system की, यहाँ से छः से आठ नंबर क्लियर होंगे, कंसेप्ट क्लियर होगा क्योंकि सिलेक्शन दोस्तों सर्वोपरि है। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। यह दोस्तों पूछा गया आपके CTET, UPTET, ठीक है, REET एग्जाम में पूछा गया है, साथ ही साथ samvida varg 3 में भी पूछा गया प्रश्न है कि हिंदू अरबी संख्यांकन पद्धति में चार अंक वाली कितनी संख्याएं हैं। सभी लोग कमेंट करेंगे। चार अंक वाली संख्याएं हिंदू अरबी संख्यांकन में बताना है, सभी लोग कमेंट करेंगे। दोस्तों चार अंक वाली कितनी संख्याएं हैं, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या होती है, सभी पहले तो ये बता दीजिए सभी प्यारे मित्र। जी हाँ, सभी लोग कमेंट करेंगे हिंदू अरबिक संख्या में चार अंक वाली कितनी संख्याएं हैं। देखिए चार अंकों की सबसे जो छोटी संख्या होती है वह कितनी होती है, सभी लोग जानते हैं। सबसे छोटी चार अंकों में एक हज़ार होती है और चार अंकों की सबसे जो बड़ी संख्या होती है वह होता है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, सबसे बड़ी चार संख्या में। और चार अंकों की कुल संख्या, संख्याओं की कुल कितनी हो जाएगी? प्रश्न देखिए, हिंदू अरबी संख्यांकन पद्धति में चार अंक वाली कुल कितनी संख्याएं हैं, सभी लोग कमेंट करेंगे। तो आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर लेना है, फार्मूला क्या लगाना है कि चार अंकों की कुल संख्याओं की संख्या पूछा गया है। अभी प्रश्न क्लियर नहीं हुआ है लगता है, प्रश्न क्लियर कीजिए कि चार अंकों की कुल संख्याओं की संख्या पूछा गया है, बराबर क्या हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या आपको पहले लिखना है, माइनस चार अंकों की सबसे छोटी संख्या माइनस कर देना है और इसी के साथ प्लस एक कर देना है, आपकी वैल्यू आ जाएगी। जी हाँ, मैंने क्या कहा, सभी लोग ध्यान करें। चार अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या है, चार अंकों की सबसे जो छोटी संख्या है, इनको प्लस कर, ए, माइनस कर लीजिए और इनमें एक जोड़ दीजिए, आपका वैल्यू आ जाएगा। नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे माइनस एक हज़ार कीजिए, कितना आ जाएगा, आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे आ जाएगा। और इसमें क्या करना है, प्लस एक कर लेना है, अर्थात दोस्तों यानी कि नौ हज़ार क्या क्या हो जाएगा, चार अंक वाली कितनी संख्या होंगी, तो नौ हज़ार संख्याएं होंगी चार अंक वाली। जी हाँ, चार अंक वाली कितनी संख्या होंगी, नौ हज़ार होंगी, अर्थात दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों का। अब देख लेते हैं दोस्तों दूसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या दिया गया है, सभी प्यारे मित्र ध्यानपूर्वक देखेंगे। दूसरा प्रश्न है, कि संख्या चालीस उन्यासी अट्ठाईस को पढ़ा जाएगा। कैसे पढ़ा जाएगा कि चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, चार लाख सात हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, चार लाख, ठीक है, उनासी हज़ार अट्ठाईस या सैंतालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस। यह दोस्तों सी टेट samvida varg 3 और आपके REET एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। चालीस सात नौ अट्ठाईस को पढ़ा जाएगा, क्या पढ़ा जाएगा सभी लोग कमेंट करेंगे। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, लाख में संख्या दी गई है, अर्थात चार लाख सात हजार नौ सौ अट्ठाईस पढ़ेंगे। क्या मैं सही कह रहा हूं? सभी प्यारे मित्र फीडबैक करेंगे, सभी प्यारे मित्र फीडबैक करेंगे, कमेंट करेंगे, अपना ओपिनियन करेंगे। I hope सभी प्यारे मित्र वीडियो को लाइक अवश्य कर लेंगे। दोस्तों आपका अपना परिवार है, शिक्षकों का परिवार है, our family है दोस्तों। राइट ऑप्शन आप जान चुके हैं। आप देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सी महत्तम संख्या है। अब आपको महत्तम संख्या बताना है। अगर सिलेक्शन पाना है तो वीडियो को अंत तक देखिए ध्यानपूर्वक अच्छे तरीके से, क्योंकि सिलेक्शन दोस्तों सर्वोपरि है। अब देखते हैं महत्तम संख्या की बात कर रहा है। महत्तम संख्या कैसे निकालते हैं दोस्तों? पहला विकल्प देखिए, महत्तम यानी सबसे बड़ी संख्या। देखिए पहला विकल्प दिया गया है, ठीक है, दो धन दो छोटा कोष्टक का स्क्वायर, फिर बड़ा कोष्टक लगा के फिर स्क्वायर किया गया है। तो पहले हमें क्या छोटा कोष्टक तोड़ना है, छोटा कोष्टक तोड़ेंगे, ठीक है, इतना करेंगे तो दो दो चार हो जाएगा और चार का स्क्वायर फिर आपका इसका स्क्वायर होगा। तो चार का स्क्वायर क्या होता है, सभी लोग कमेंट करेंगे सोलह। सोलह का स्क्वायर क्या होता है, दो सौ छप्पन। तो हमारी पहली जो वैल्यू आई कितनी आई, दो सौ छप्पन। सभी लोग नोट कर लेंगे, पहली जो ऑप्शन की वैल्यू दो सौ छप्पन आई। अब दूसरा ऑप्शन देखिए, दूसरा विकल्प कह रहा है कि दो धन दो धन दो का होल स्क्वायर, अर्थात दो दूनी चार, दो छः, छः का होल स्क्वायर ये छत्तीस आ जाएगा। तो ये तो बहुत कम है, दूसरा ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता है। अब देखते हैं तीसरा ऑप्शन, चार चार चौक सोलह, चार का स्क्वायर दिया है तो सोलह आ जाएगा। इसके बाद तीसरा ऑप्शन देखते हैं। अब तीसरे ऑप्शन में गुणे के रूप में दिया है, अर्थात दो दूनी चार दूनी आठ, आठ का स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा। अब यहाँ पे लिखेंगे, पहला ऑप्शन आया था दो सौ छप्पन, दूसरा ऑप्शन में क्या आया था सभी लोग बताएंगे छत्तीस आया था, तीसरे ऑप्शन में तो चार चौक सोलह है और चौथे ऑप्शन में क्या आ रहा है, चौंसठ आ रहा है। तो सबसे बड़ी महत्तम संख्या दो सौ छप्पन होगी, अर्थात यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों I hope सभी प्यारे मित्र जितने भाई बहन शिक्षक बंधु चैनल पे पहली बार आए हैं, अपने परिवार पे, इस परिवार पे, अपने परिवार पे, अपने फैमिली पे, शिक्षकों के फैमिली में पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, आपका अपना परिवार है। और अगला प्रश्न यह है कि संख्या उनचास पाँच सौ बत्तीस का सन्निकट हजारवां मान होगा। सी टेट स्पेशल प्रश्न है, सी टेट टी टी स्पेशल प्रश्न है दोस्तों। जी हाँ, C TET UP TET REET exam की बात कर रहे हैं और एम पी टी टी में भी यह प्रश्न पूछा जाना संभावित प्रश्न है कि संख्या उनचास पाँच सौ बत्तीस का सन्निकट हजारवां मान होगा, आपके सिलेबस पर है।
सभी लोग कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, क्या होगा राइट आंसर फटाफट। दोस्तों सही आंसर आ चुका है, सही आंसर आ चुका है, मैं रीड कर पा रहा हूं, आप सभी प्यारे मित्र कमेंट भी कर रहे हैं, बहुत तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों इस संख्या में से पहले और बाद के हजारवें मान, देखिए सन्निकट हजारवां मान, यानी इसके पहले जो संख्या आएगी वह क्या आएगा, उनचास हजार आएगा। अगर हम, ठीक है, इसके पहले अगर सन्निकट मान होता है हजारवां में देखना है, ठीक है, सैकड़ा में नहीं है, हजारवां, तो उनचास हजार आ जाएगा इसके पहले, और बाद वाला क्या आएगा, पचास हजार आएगा। अब दो ऑप्शन देखना है, दोनों ऑप्शन दिया गया है। अब आप क्या करेंगे, कंफ्यूज बिल्कुल क्रिएट है और सिलेक्शन इसी में होता है। अब आप हमें करना क्या है, देखिए दोस्तों इन दोनों संख्याओं में से उनचास पाँच सौ बत्तीस जो है आपका, ठीक है, हजारवें मान में जो है आपका दिया गया है, क्या है, संख्याओं में सन्निकट मान क्या हो जाएगा, सभी लोग कमेंट करेंगे पचास हजार होगा। अब आप बोलेंगे सर उनचास हजार क्यों नहीं हुआ है, अगर पाँच सौ से कम है, पाँच सौ बत्तीस अर्थात पाँच सौ ज़्यादा है, तो हम क्या जाएंगे, आंगले वाले संख्या में जाएंगे। अगर दोस्तों यहाँ पे कुछ होता तीन सौ चार सौ अंत में होता, तीन सौ चार सौ पाँच सौ से कम है, तो फिर हम उनचास हजार वाले में जाते। जो नज़दीक पड़े उसे में सन्निकट मतलब क्या होता है, नज़दीकी, कौन सा नज़दीक होगा, तो पचास हजार नज़दीक पड़ता है, ठीक है। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, पचास हजार वाला होगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। हर एक क्वेश्चन यहाँ पे पूरा क्लियर करेंगे, कंफ्यूजन नहीं रहेगा, क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है, टारगेट थर्टी ऑफ थर्टी की चल रही है। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद, सिलेक्शन सर्वोपरि है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, छप्पन इकहत्तर और उसके अंकों को पलट देने पर प्राप्त संख्या का अंतर क्या होगा। ये सभी टीटी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, ये क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं, आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, इसलिए दोस्तों ये सेशन ये क्लास इंपॉर्टेंट है। तो छप्पन इकहत्तर और उसके अंकों को पलट देने पर प्राप्त जो संख्या का अंतर क्या आएगा, सभी प्यारे मित्र फीडबैक करेंगे, कमेंट करेंगे। देखिए दोस्तों मूल संख्या दी गई है छप्पन इकहत्तर, अंकों को पलट देने पर क्या आ जाएगा, सत्रह पैंसठ आ जाएगा। तो अभीष्ट अंतर क्या आ जाएगा, सत्रह क्या आ जाएगा, पैंसठ आ जाएगा, संख्या को पलट देंगे तो। तो सत्रह पैंसठ, अब दोनों का माइनस कर लीजिए, ग्यारह में पाँच गया छः आएगा इधर, और छः में छः गया जीरो आएगा, सोलह में सात गया कितना आएगा, नौ आएगा, और ये चार बचा, तीन आएगा, सॉरी ठीक, चार में गया तीन आएगा, उनतालीस जीरो छः आ गया। उनतालीस जीरो छः देखिए किसमें है, आप देखेंगे फोर्थ ऑप्शन है, आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत बहुत सरल होता है, गणित से डरना नहीं है, गणित से चिपक जाइए, गणित से लव करना है। गणित से जितना ज़्यादा लव करेंगे आप उतना ही अच्छा अंक लाएंगे, ये ध्यान दीजिएगा। जी हाँ, अगला प्रश्न है, तिरसठ छह सौ छह में छह का स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा? सभी लोग कमेंट करेंगे। ये संख्या है, इनमें छह का स्थानीय मान निकालना है और उनका योग कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। सभी लोग कमेंट करेंगे। तिरसठ छह सौ छह में स्थानीय मान निकालना है। देखिए पहले छह का जो स्थानीय मान आएगा, पहला जो छह है इसका स्थानीय मान कितना आ जाएगा? इस छह के बाद देखिए कितने अंक हैं, चार अंक हैं, तो कितना आ जाएगा? छह हजार आ जाएगा। पहले क्या है स्थानीय मान पहले छह का। दूसरा छह के लिखिए, दूसरे छह के बाद कितने हैं, दो अंक हैं, तो क्या आ जाएगा? छह सौ। छह सौ दूसरे छह का स्थानीय मान आ जाएगा और तीसरे छह का छह ही आएगा, अर्थात इनका योग कर देना है। अर्थात दोस्तों पहले छह का स्थानीय मान छह हजार, दूसरे छह का स्थानीय मान छह सौ और तीसरे छह का स्थानीय मान छह है। इन तीनों को प्लस कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। आप देखेंगे छियासठ सौ छः आ रहा है, अर्थात बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि पहला ऑप्शन सही होगा। अब यहाँ पे कंफ्यूज होता है दोस्तों, कौन सा ऑप्शन सही होगा, कौन सा ऑप्शन सही होगा, सभी लोग कमेंट करेंगे। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ ध्यान दीजिएगा, छः हज़ार नहीं है, साठ हज़ार है। छः के बाद चार संख्या करना है, यही तो गलती कर देते हैं, जोड़ घटाना गुणा भाग में गलती करना नहीं है। और ये आ गया छः आपका इधर, ये जीरो छः जीरो छः, अर्थात साठ साठ छः, अर्थात हमारा पहला ऑप्शन सही होता। हमने पहले गलती करा, इसी तरह गलती कर देते हैं, बी ऑप्शन कर देते तो क्या होगा, एक नंबर कट जाता। और हम बोलते हैं हमने तो एक क्वेश्चन किया है, हमारा अंक क्यों नहीं मिला है, गलती यही होती है। तो यही सुधार करना है और सिलेक्शन पाना है, अर्थात according to question right option number first हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर है कि उन्नीस हजार प्लस उन्नीस सैकड़े प्लस उन्नीस इकाइयाँ किसके बराबर होगा। सभी लोग कमेंट करेंगे। कहने का देखने का बहुत ही सर क्वेश्चन तो इतना इजीली है कि दो क्लास का बच्चा भी सॉल्व कर लेगा, लेकिन यही जब प्रश्न एग्जाम में आता है तो हम क्या करते हैं दोस्तों, दिमाग कहा नहीं करता है, दिमाग बोलता नहीं है, सुन हो जाता है। इसलिए एक्सपीरियंस इंपॉर्टेंट है। आइए ध्यानपूर्वक उन्नीस हजार लिखना है, उन्नीस हजार लिखिए दोस्तों। उन्नीस हजार मतलब उन्नीस के बाद तीन शून्य कर देना है। उन्नीस सैकड़ा मतलब क्या होता है, उन्नीस के बाद दो जीरो कर देना है, सैकड़ा में दो जीरो होता है, और उन्नीस इकाइयां अर्थात उन्नीस कर देंगे। अब इनको प्लस कर लेना है, प्लस करिए सभी लोग, नौ आ गया, एक आ गया, नौ आ गया, दस आ जाएगा, दो आएगा, कितना आ गया सभी लोग नोट करेंगे, उनतीस सॉरी बीस नौ सौ उन्नीस, बीस हजार नौ सौ उन्नीस आ गया। किस ऑप्शन में है, सेकंड ऑप्शन में है। क्या मैं सही कह रहा हूं दोस्तों? फीडबैक करते जाएं, आपका फीडबैक आपको ओपिनियन स्वरमान है। दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं किया तो जरूर ज्वाइन करें, सर्च करें jaiswal coaching center, आपको ग्रुप मिलेगा, लिंक भी दे दिया जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों JAISWAL SIR से डायरेक्टली बात करने के लिए इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। JAISWAL SIR अपने परिवार jaiswal coaching center को इंस्टाग्राम पर भी दोस्तों फॉलो कर सकते हैं, लिंक भी दिया गया है, आप सर्च भी कर सकते हैं। और वहाँ पे दोस्तों JAISWAL SIR से डायरेक्टली आप मैसेज कर सकते हैं, जो भी प्रॉब्लम हो आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इस प्रश्न का उत्तर आप लोगों ने जान लिया। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न।
निम्नलिखित में से कौन सा सही है? यानी कि एक हज़ार के परवर्ती का पूर्ववर्ती एक हज़ार होगा, एक हज़ार के पूर्ववर्ती का पूर्ववर्ती नौ सौ निन्यानवे होगा, एक हज़ार के पूर्ववर्ती का परवर्ती एक हज़ार एक होगा, या एक हज़ार के पूर्ववर्ती का परवर्ती एक हज़ार दो होगा। थोड़ा समय लगेगा लेकिन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि परवर्ती पूर्ववर्ती ये समझ गए, एक नंबर पक्का। जी हाँ दोस्तों समझिएगा। देखिए एक हज़ार की परवर्ती संख्या क्या होगी? परवर्ती मतलब पहला ऑप्शन ध्यान दीजिए, एक हज़ार लिखेंगे, परवर्ती मतलब प्लस करना है, तो हमारी वैल्यू संख्या क्या आ गई, एक हज़ार एक आ गई। इसके बाद कह रहा है इसका पूर्ववर्ती करना है, पूर्ववर्ती मतलब फिर हमें एक घटा देना है, जब हम फिर एक घटा देंगे तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, सेम टू सेम एक हज़ार आ जाएगी। अर्थात यही तो दिया गया पहला ऑप्शन कि एक हज़ार के परवर्ती का पूर्ववर्ती एक हज़ार, अर्थात हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दूसरा ऑप्शन देखते हैं कि एक हज़ार के पूर्ववर्ती का पूर्ववर्ती, भैया एक हज़ार तो लिखा है, इसका पूर्ववर्ती हमने एक कर दिया, नौ सौ निन्यानवे आ गया, इसका भी पूर्ववर्ती निकालेंगे, घटा देंगे तो नौ सौ अंठानवे ना होना चाहिए, लेकिन आपके ऑप्शन में नौ सौ निन्यानवे दिया गया है जो कि गलत है। तीसरा देखिए, एक हज़ार के पूर्ववर्ती का परवर्ती, एक हज़ार का पूर्ववर्ती मतलब नौ सौ निन्यानवे एक घटा देना है और इसका परवर्ती यानी कि एक प्लस कर देना है तो एक हज़ार ही ना आएगा, लेकिन आपका कह रहा है एक हज़ार एक है तो यह भी गलत है। एक हज़ार के पूर्ववर्ती का परवर्ती, एक हज़ार का पूर्ववर्ती मतलब नौ सौ निन्यानवे और इसका परवर्ती यानी कि प्लस एक कर देना, एक हज़ार आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक हज़ार दो गया है तो ऑप्शन नंबर पहला क्लियर होगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, ध्यानपूर्वक देखिएगा हर एक क्वेश्चन को, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और सिलेक्शन दोस्तों सर्वोपरि है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे, आपका अपना परिवार है। एक दुकान में दो सौ उनतालीस खिलौने हैं, सत्तर और खिलौने लाए गए, उनमें एक सौ बावन बिक गए, बचे हुए खिलौने की संख्या क्या होगी? सभी लोग कमेंट करें। ये सत्तर जो लिखा है यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत से बच्चे, सत्तर ये, ये सत्रह समझ लेते हैं, भैया ये सत्रह है, यहाँ पर दिया गया सत्तर अर्थात सेवेंटी की बात कर रहे हैं, ये वाला सत्तर, यहाँ पर भी कंफ्यूज हो जाते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है। अब आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं ध्यानपूर्वक। देखिए कुल खिलौने की संख्या दो सौ उनतालीस है, लाए गए खिलौने प्लस सत्तर खिलौने और लाए गए, इनको प्लस कर लेंगे, टोटल खिलौने हुए तीन सौ नौ, इनमें से एक सौ बावन बिक गए, तीन सौ नौ में एक सौ बावन बिक गए, अर्थात एक सौ बावन को माइनस कर लीजिए, नौ में दो गया सात, दस में गया पाँच, तीन में एक गया, दो में एक गया एक, एक सौ संतावन बचेंगे। सभी लोग बताएं कितना बचेगा भैया? तीन सौ नौ कह रहा है और कह रहा है कि एक सौ बावन बिक गए। सभी लोग कमेंट करें। तो कुल खिलौने का योग कितना हो जाएगा? तीन सौ नौ हो जाएगा, और तीन सौ नौ है और बिके कितने दोस्तों? एक सौ बावन बिक गए। अब बताइए कितने बचेंगे?
अर्थात आप समझ गए होंगे। आपका ऑप्शन दिया हुआ है, आपको यह नहीं बताना है। आप ध्यान दीजिएगा, हमें वैल्यू नहीं बताना है, केवल डायरेक्शन बताना है भैया। वैल्यू नहीं पूछा गया है कि आपका वैल्यू बताइए, केवल आपको डायरेक्शन बताना है कि कौन सा होगा। तो तीसरा ऑप्शन डायरेक्शन होगा, अर्थात दो सौ, सॉरी, दो सौ उनतालीस खिलौने हैं, दो सौ उनतालीस, तीसरा ऑप्शन देखिए, दो सौ उनतालीस खिलौने हैं, प्लस सत्तर आएंगे तो यहाँ पर प्लस सत्तर हो जाएगा, और एक सौ बावन गए तो माइनस एक सौ बावन होगा। केवल डायरेक्शन बताना है कि प्लस माइनस कहाँ होगा, तो आपका तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, क्योंकि अध्यापक अध्यापिका बनना है तो हर एक क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि सैंतीस उनसठ गुणे पंचानवे तिहत्तर के गुणनफल में दहाई अंक और इकाई अंक का योगफल बताना है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, JAISWAL SIR सभी को नमन करते हैं दोस्तों, क्योंकि शिक्षा की जो बात करते हैं, राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं। पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। आप सभी जानते हैं कि जो आप लोग शिक्षक हैं, शिक्षक का जो मान सम्मान होता है राष्ट्र निर्माण में सर्वोपरि होता है, सर्वोपरि होता है। इस प्रश्न का जवाब चाहेंगे, इस प्रश्न का हल करते हैं। आइए देखते हैं दोस्तों, सभी लोग कमेंट करेंगे। देखिए दोस्तों, इनका गुणनफल निकालेंगे, इनका गुणनफल सभी लोग रफ पेन ले लें, इनका गुणा करें, कितना आएगा। मैं डायरेक्टली यहाँ पे आंसर लिख देता हूँ कितना गुणा आएगा। दोनों को गुणा करके देखिए क्या मैं सही लिख पा रहा हूँ। आप गुणा भी करते जाएं, क्योंकि गुणा भाग है, गलती हो जाता है, इसलिए आप भी करते जाएं, क्योंकि गुणा भाग इतना तो आप कर सकते हैं। केवल डायरेक्शन समझिए कि प्रश्न को हल कैसे करना है। ये आपका गुणा आ गया, ठीक है। यहाँ इकाई का अंक क्या है, इकाई का अंक सात है। दहाई का अंक क्या है, दहाई का अंक जीरो है। यही तो प्रश्न है कि दहाई का अंक और इकाई का अंक को योगफल पूछा गया है, तो भैया जीरो में सात जोड़ोगे तो आपकी वैल्यू क्या आएगी, सात ही रहेगी ना। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। किसको किसको समझ में आ गया है दोस्तों, I hope सभी प्यारे में समझ गए होंगे। और ऐसे प्रश्न आएंगे आपको सिलेक्शन की ढेर लग जाएगी। जी हाँ, सिलेक्शन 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 जो चिल्लाते रहते हैं, सिलेक्शन यहीं से मिलेगा, क्योंकि क्वेश्चन आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सेशन इंपॉर्टेंट होता है। अब ये आ गया मॉक क्वेश्चन। इस मॉक क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और इसका आंसर हम कल की क्लास पर डिस्कस करेंगे। दोस्तों, निम्नलिखित में से विभाजन में शेष उससे अधिक होगा जब आप एक सौ छिहत्तर को तीन से विभाजित करेंगे। चार ऑप्शन है, कौन सा सही होगा नीचे कमेंट करना है और मॉक क्वेश्चन में आंसर आपको आसान पाना है। तो चलिए दोस्तों, ये क्लास कैसी लगी, ये सेशन कैसा था, कमेंट करके जरूर फीडबैक बताएं। जो भी कमियां हो, जो भी गलती हमसे होती हो JAISWAL SIR से, तो आप लोग कमेंट करें, सहयोग करें, फीडबैक करें। हम कोशिश करेंगे उसको हल करने के लिए, सुधारने की, क्योंकि आपका फीडबैक सर्वोपरि है। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का, शुभ रात्रि दोस्तों।